सो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि दोस्तों अगर आपने अपने आधार कार्ड को अपने मोबाइल नंबर से ऐड नहीं किया है, Verify नहीं किया है, तो कैसे Verify करेंगे। दोस्तों अगर आपका आधार कार्ड आपके मोबाइल नंबर से Verify नहीं है, जुड़ा हुआ नहीं है, तो कैसे जोड़ा जाता है, क्या-क्या प्रोसेस होता है जोड़ने का, कैसे आप उसे अपने मोबाइल फ़ोन से ऑनलाइन जोड़ सकते हैं, आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरा प्रोसेस करके दिखाने वाला हूँ, करके बताने वाला हूँ। तो दोस्तों अगर आप भी अपने आधार कार्ड को अपने मोबाइल नंबर से Verify करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस करके दिखाने वाला हूं। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र या आपके मोबाइल फ़ोन में जो भी ब्राउज़र होगा, सर्च ब्राउज़र होगा, उसे ओपन करेंगे। और ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना होगा कि माई आधार। यहाँ से आपको सर्च बॉक्स में लिख के सर्च करना होगा कि माई आधार, इस तरह से आप लिख के सर्च करेंगे। और सर्च करने के बाद यहाँ से ऊपर आपको देखने को मिल जाता है आधार कार्ड का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो यहाँ से देखने को मिल जाता है। तो आपको इस पर क्लिक कर देना है और जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ से आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करके आना है। यहाँ से आप देख रहे हैं कि बहुत सारे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं, डाउनलोड आधार का, ऑर्डर आधार का। तो यहाँ से आपको नीचे आना है और नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ से आपको एक ऑप्शन शो करता है Verify आधार। तो दोस्तों अगर आपका आधार कार्ड आपके मोबाइल नंबर से Verify नहीं है तो यहाँ से आपको सिंपली Verify आधार वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको अपने आधार कार्ड का नंबर डालना होगा और कैप्चर कोड को डालना होगा। तो चलिए यहाँ से मैं अपने आधार कार्ड का नंबर और कैप्चर कोड को डाल के यहाँ से आपको आगे का प्रोसेस करके दिखा दे रहा हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं कि मैंने अपने आधार कार्ड का नंबर डाल दिया, कैप्चर कोड को डाल दिया है। इसके बाद आपको क्या करना है कि यहाँ से आपको सीधे प्रोसीड एंड Verify आधार वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। और जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ से आपको थोड़ी देर वेट कर लेना होगा। तो यहाँ से आप देख रहे हैं कि यहाँ पे जो मेरा आधार कार्ड है वो Verify हो चुका है। यहाँ से आप देख सकते हैं कि आधार verification कंप्लीटेड, जो आप मेरा आधार कार्ड है वो मेरे मोबाइल नंबर से Verify हो चुका है। यहाँ से मैं इस तरह से अपने मोबाइल नंबर से अपने आधार कार्ड को Verify कर चुका हूँ। यहाँ से आप देख रहे हैं कि जेंडर भी दिखा रहा है, स्टेट भी दिखा रहा है और आपके आधार कार्ड में आपका जो मोबाइल नंबर लिंक है उसके लास्ट के तीन वर्ड यहाँ पे शो कर रहे हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि जो थ्री टू वन जो मेरे मोबाइल नंबर के लास्ट का तीन डिजिट है यहाँ पे शो कर रहा है।
तो इस तरह से आप बहुत आसानी से अपने आधार कार्ड में अपने मोबाइल नंबर को Verify करके चेक कर सकते हैं कि आपका जो आधार कार्ड में नंबर है, आपने जो अपने मोबाइल नंबर को आधार कार्ड में लिंक कराया है वो Verify है कि नहीं। तो यहाँ से आपका verification जो कंप्लीट हो जाता है। इस तरह से आप बहुत आसानी से अपने आधार कार्ड में अपने मोबाइल नंबर को Verify करके कंप्लीट कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपका भी आधार कार्ड आपके मोबाइल नंबर से Verify नहीं है तो यहाँ पे आप इस तरह से Verify कर पाएंगे। तो दोस्तों अगर आपका verification में कोई भी आपका प्रॉब्लम आ रही है या आपका verification नहीं हो रहा है तो आप मेरे वीडियो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं आपको उसका सोल्यूशन ज़रूर बताऊंगा। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें। और दोस्तों अगर आपके मन में कोई कमेंट है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।